हेलो गाइस तौगें दुगल में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे कटंगी तिरोडी न्यू रेल्वे लाइन के बारे में चलो शुरू करते हैं ये रेल्वे प्रोजेक्ट कटंगी से तिरोडी तक है जो वाया पुनिया बनाया जा रहा है और इस ट्रैक की लंबाई कटंगी से तिरोडी तक की 15.9 किलोमेटर की है मैं आप लोगों को इस रेल्वे लाइन का बजट भी बता देता हूँ इस रेल्वे लाइन को बनाने के लिए 186 क्रोड रुपे का खर्चा आया है इस रेल्वे लाइन का काम अंडर कंशक्शन है बहुत ही तेजी से चल रहा है काम बहुत ही जल्द कंप्लीट हो जाएगा इस railway lane का काम और मैं आप लोग को बता देता हूँ कि कटंगी से तिरोडी तक सिर्फ एक ही railway station आएगा जो की पनोईया है इस railway station को passenger halt बनाया जाएगा मैं आप लोग को बता देता हूँ कि इस 15.9 km के railway track पर साथ बड़े पुल बनाये जाएंगे उनका काम चल रहा है और 24 छोटी पुलियां बनाये जा रही है इस railway track पर इस railway track के बन जाने के बाद लोगों को बहुत ज़्यादा benefit हो जाएगा सबसे ज़्यादा तो मजदूरों को benefit होगा क्योंकि तिरोडी में एशिया की सबसे बड़ी open moil industry है यहाँ पर बहुत ज़्यादा मजदूर काम करते हैं इस railway line के बन जाने के बाद उनको आने जाने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी और इंडियान railway को भी बहुत ज़्यादा benefit हो जाएगा इस railway track के बन जाने के गई है जो यह railway line बन रही है तिरोडी से कटंगी तक यह railway line मद्या परदेश स्टेट में बन रही है मैं आप लोगों को इस project के इस railway line के target के बार में बता देता हूँ कि इस railway line को 2021 के अगस्त तक complete कर लिया जाएगा इस single broadgage railway line को साथ में electrified भी किया जाएगा मैं आप लोग को बता देता हूँ कि कटंगी से बालागार जंक्शन तक single electric line का काम चल रहा है बहुत ही तेजी उसका काम भी चल रहा है उसकी वीडियो जल्द लेके हूँगा और तिरोडी से तुमसर रोड जंक्शन तक भी single electric line का काम under construction है बहुत ही तेजी से चल रहा है बह चैनल टॉकिंग दुगल इसे जरूर सब्सक्राइब करें थैंक यू